आप देख रहे हैं Shatak Aaj Tak. राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने संसद के संयुक्त सत्र को किया संबोधित, मोदी सरकार के एजेंडे को रखा देश के सामने। राष्ट्रपति के अभिभाषण में मोदी सरकार के न्यू इंडिया का खाका, सबके विकास और विश्वास का संकल्प। राष्ट्रपति ने अभिभाषण में तीन तलाक को बताया कुप्रथा, निकाह हलाला को हटाने का भी संकल्प।
देश में हर बहन बेटी के लिए समान अधिकार सुनिश्चित करने हेतु तीन तलाक और निकाह हलाला जैसी कुप्रथाओं का उन्मूलन जरूरी है।
मोदी सरकार ने दोहराया संकल्प, कहा जरूरी है तीन तलाक और हलाला जैसी कुप्रथाओं का खात्मा।
इस देश ने बहुत ऐसे समय आए हैं जब इस तरह की सामाजिक कुरीतियों और कुप्रथाओं को खत्म करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाई है, विशेष तौर से संसद ने।
तीन तलाक को लेकर अपने पुराने रवैये पर अड़ी है कांग्रेस, कहा सरकार नहीं सुन रही हमारी बात।
ये एक लीगल मैटर है जिसमें सभी लोगों का, सभी संगठनों का हमकी लीगल राय लेनी चाहिए। और
तीन तलाक और निकाह हलाला की चर्चा को लेकर आग बबूला हुए विरोधी, कहा इन मामलों में ठीक नहीं है दखलंदाजी।
ये जो छेड़छाड़ की जा रही है और ज़बरदस्ती ये बिल जो लाया गया है बिल्कुल गलत है और हम चाहते हैं कि मुसलमानों के मसाले में जो कुदरती फैसले हैं उन्हीं पर अमल किया जाए।
तीन तलाक को लेकर एक्शन में सरकार का लोकसभा में बिल पेश करेंगे कानून मंत्री रविशंकर प्रसाद। राष्ट्रपति ने अभिभाषण में किया मसूद अजहर का जिक्र, आतंकवाद के खिलाफ लड़ाई की भी चर्चा। राष्ट्रपति ने अभिभाषण में राफेल का भी किया जिक्र, कहा जल्द मिलने वाला है लड़ाकू विमान। राफेल को लेकर राहुल ने फिर सरकार पर साधा निशाना, बोले डील में चोरी तो हुई है। कालेधन के मुद्दे पर राष्ट्रपति ने सरकार के एजेंडे को किया साफ, बोले तेज हुई भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई। राष्ट्रपति के अभिभाषण पर कांग्रेस का पलटवार, कहा सिर्फ वादे करती है सरकार, पिछले पांच सालों के कामकाज पर उठाए सवाल।
की भी कुछ समस्याएं हैं और इनकी इनके वादों की भी कुछ समस्याएं हैं और इनके इरादे तो लगता है कि अभिभाषण में ठीक ठाक ही हैं, लेकिन इरादों को पालन करना ये अलग बात है।
राष्ट्रपति के अभिभाषण के दौरान मोबाइल में मशगूल दिखे राहुल गांधी, बीजेपी बोली नहीं सुधरेंगे कांग्रेस के अध्यक्ष।
कोई गंभीर नेता जो अपने को कहता हो, अगर वो गंभीर ना हो तो इससे बड़ा दुर्भाग्यपूर्ण और कुछ नहीं होगा कि वो मोबाइल देखते रहें या अन्य चीज़ों में व्यस्त रहें।
राहुल पर बीजेपी के हमले पर कांग्रेस का पलटवार, कहा पूरे ध्यान से राष्ट्रपति का भाषण सुन रहे थे पार्टी अध्यक्ष। चंद्रबाबू नायडू को लगा जोर का झटका, टीडीपी के छह राज्यसभा सांसदों में से चार बीजेपी में शामिल। बीजेपी में शामिल होने वाले चार सांसदों में से तीन ने छोड़ी राज्यसभा की सदस्यता, उपराष्ट्रपति को सौंपा इस्तीफा। तमिलनाडु से राज्यसभा चुनाव लड़ सकते हैं मनमोहन सिंह, सूबे की छह सीटों के लिए होना है चुनाव। पीएम ने सभी सांसदों को खाने पर बुलाया, होटल अशोका में डिनर का आयोजन। मुंबई के स्पेशल एन आई ए कोर्ट से प्रज्ञा ठाकुर को झटका, पेशी की छूट की अर्जी को कोर्ट ने किया खारिज। बिहार में लगातार बढ़ रहा है चमके से मौत का आंकड़ा, अब तक एक सौ अड़तीस बच्चों की गई जान। अकेले मुजफ्फरपुर में एक सौ बीस बच्चों की मौत, चौबीस घंटे सभी अस्पतालों को अलर्ट रहने का निर्देश। आज फिर बच्चों की मौत पर नीतीश ने साधी चुप्पी, नहीं दिए सवालों के जवाब। मुजफ्फरपुर में नेताओं के जाने का सिलसिला जारी, लंबे चौड़े काफिले के साथ शरद यादव पहुंचे अस्पताल।
और इसलिए मैं दो तीन बार देख करके चल जा रहा हूँ, वही तकलीफ देख करके जा रहा हूँ।
मुजफ्फरपुर में खेसारी लाल यादव के अस्पताल पहुंचने से अफरा तफरी का माहौल, वापस लौटे भोजपुरी एक्टर। बिहार के मुजफ्फरपुर में बच्चों की मौत पर दिल्ली में आक्रोश, जंतर मंतर पर जोरदार प्रदर्शन। बिहार में गर्मी का जानलेवा कहर, अलग अलग जिलों में अब तक सौ से ज्यादा लोगों की मौत। गया के मेडिकल कॉलेज पहुंचे नीतीश कुमार, गर्मी प्रभावित मरीजों से की मुलाकात। गया में लू ने ले ली है पैंतीस लोगों की जान, औरंगाबाद में दो दर्जन से ज्यादा मौत, नवादा में सात लोगों की जान गई। कल देश भर में मनाया जाएगा योग दिवस, झारखंड के रांची में योगाभ्यास करेंगे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी। हरियाणा को रोहतक में योग दिवस की तैयारी पूरी कर ली गई है, पच्चीस हजार साधकों के साथ योग करेंगे गृहमंत्री अमित शाह। दिल्ली के राजपथ पर योग करेंगे प्रकाश जावड़ेकर, राजधानी के दूसरे इलाकों में मौजूद होंगे दूसरे मंत्री। दिल्ली में योग दिवस की जोरदार तैयारी, सुबह चार बजे से शुरू हो जाएगी मेट्रो सेवा। सहारनपुर में सेना के जवानों ने घोड़े पर किया योग, रिमाउंट ट्रेनिंग स्कूल का कमाल।
सरहद पर भी योग दिवस की तैयारी, बी एस एफ के जवानों ने किया अभ्यास। दिल्ली में पानी की समस्या को लेकर बी जे पी का प्रदर्शन, जल बोर्ड का किया घेराव, केजरीवाल का जलाया पुतला। हरियाणा के झज्जर में पानी की समस्या को लेकर फूटा लोगों का गुस्सा, हाईवे पर घंटों तक लगाया जाम। राजस्थान के भरतपुर में पानी की भारी किल्लत, लोगों में जबरदस्त गुस्सा। पश्चिम बंगाल के आसनसोल में बिजली और पानी की किल्लत, गुस्साए लोगों ने सड़क पर लगा दिया जाम। तमिलनाडु में पीने के पानी की भीषण किल्लत, चेन्नई के होटलों में लगे ताले। औरंगाबाद में बेरोजगारी के खिलाफ एन सी पी का प्रदर्शन, अस्थि कलश बनाकर विसर्जित की डिग्रियां। राजस्थान के बाड़मेर में उन्नीस पाकिस्तानियों को मिली भारतीय नागरिकता, भावुक होकर बोले आज हुआ दूसरा जन्म। बिहार में ए के सैंतालीस को लेकर एन आई ए की छापेमारी, पूर्व एम एल ए सुनील पांडे के रिश्तेदार के घर पर सर्च ऑपरेशन। बक्सर में पूर्व एम एल सी हलास पांडे के घर पर भी एन आई ए का छापा, ए के सैंतालीस की बरामदगी को लेकर कार्रवाई। हिरासत में मौत के मामले में गुजरात के पूर्व I P S Sanjeev Bhatt दोषी करार, उम्र कैद की सजा। संजीव भट्ट को उम्र कैद पर सुलगी सियासत, कांग्रेस ने मोदी और अमित शाह पर साधा निशाना।
जिस अफसर ने मोदी जी या अमित शाह उसके सामने आवाज़ उठाई तो उसमें या तो उसको तबादला किया जाता है, सस्पेंड किया जाता है, डिसमिस किया जाता है, या तो जेल में बंद किया जाता है।
उन्नीस सौ नब्बे में जामनगर में हुई थी जेल में मौत, तब ए एस पी के पद पर तैनात थे संजीव भट्ट, लगा था हिरासत में मारपीट करने का आरोप। पश्चिम बंगाल के नॉर्थ चौबीस परगना में दो गुटों में गोलीबारी और बमबारी, एक शख्स की जान गई। पश्चिम बंगाल के हुगली में बी जे पी और टी एम सी कार्यकर्ताओं में खूनी जंग, दोनों ओर से कई लोग जख्मी। वाराणसी में सिंगर हार्डकोर पर मामला दर्ज, सी एम योगी के खिलाफ गाने में इस्तेमाल किए थे अपशब्द। हिमाचल के कुल्लू में पांच सौ फीट गहरी खाई में गिरी बस, बीस की मौत, चालीस से पचास लोग जख्मी। बिहार के हाजीपुर में कत्ल के आरोप के साथ मौज मस्ती करते पुलिसकर्मियों का वीडियो वायरल, चार गिरफ्तार। दिल्ली के लक्ष्मीनगर में दबंगों ने प्रॉपर्टी डीलर को मारी गोली, लड़की से छेड़छाड़ करने पर हुआ था विवाद। गाजियाबाद में पुलिस का हैरान करने वाला चेहरा आया सामने, आरोपी को थाने में पिलाई चाय, इंसाफ के लिए भटकता रहा पीड़ित। वाराणसी में रोडवेज कर्मियों और प्राइवेट बस कर्मियों के बीच मारपीट, रोडवेज कर्मचारियों ने किया चक्का जाम। हैदराबाद में B J P M L A T Raja Singh और पुलिसकर्मियों के बीच मारपीट, विधायक के सिर में आई चोट। मुंबई के शताब्दी हॉस्पिटल में डॉक्टर और नर्स का हंगामा, एक महिला पर लगाया मारपीट और तोड़फोड़ का आरोप। गोरखपुर में दहेज में बाइक मांगने को लेकर बवाल, दोनों पक्षों की ओर से चली लाठियां, दूल्हा बंधक।
नेट्स पर बुमराह की गेंद लगने के बाद विजय शंकर ने आज नहीं की बल्लेबाजी, फिजियो के साथ गुजारा अपना वक्त। साउथहैम्पटन में बच्चों के साथ क्रिकेट सितारे दिखाई दिए, विराट, हार्दिक, राहुल ने जमकर की मौज मस्ती। शनिवार को अफगानिस्तान के खिलाफ विजय की जगह ऋषभ पंत के खेलने के आसार, शिखर की जगह टीम में जुड़े हैं ऋषभ। वर्ल्ड कप से शिखर के बाहर होने पर पीएम मोदी ने किया ट्वीट, जताई उम्मीद जल्द ही ठीक होकर मैदान पर दिखाएंगे अपना जलवा। ऑस्ट्रेलिया ने बांग्लादेश को दिया तीन सौ बयासी का लक्ष्य, डेविड वार्नर का शानदार शतक, सेमीफाइनल के लिए बांग्लादेश को जीतना जरूरी। मसूरी में बनाया गया पंद्रह सौ फीट लंबा वॉल ऑफ होप, आसपास के इलाके में फेंकी बोतलों से हुआ है निर्माण। चेन्नई के बाहरी इलाकों में जोरदार बारिश, अगले छह दिनों तक बरसात का अनुमान। उत्तराखंड के बागेश्वर में मूसलाधार बारिश से उफान पर नदी नाले, किसानों के चेहरे पर लौटी मुस्कान। पंजाब के लुधियाना में भी बदला मौसम का मिजाज, बारिश ने दिलाई गर्मी से राहत। बारिश से तरबतर हुआ पंजाब का अमृतसर, नगर निगम की खुली पोल, सड़कों पर नजर आने लगे हैं गड्ढे। योग दिवस से पहले रांची में बारिश के बाद खुशनुमा हुआ मौसम, गर्मी से लोगों को मिली राहत। चार सौ अट्ठासी अंकों की छलांग लगाकर उनचालीस हजार छह सौ एक पर बंद हुआ सेंसेक्स, निफ्टी एक सौ चालीस पॉइंट उछलकर ग्यारह हजार आठ सौ इकतीस पर बंद। गुरुवार को सोने की कीमतें दो सौ अस्सी रुपए बढ़कर चौंतीस हजार बीस रुपए प्रति तोला, चांदी सात सौ दस रुपए बढ़कर उनचालीस हजार साठ रुपए प्रति किलो। कल होगी जी एस टी काउंसिल की बैठक, अट्ठाईस फीसदी के दायरे में आने वाले कई सामान सस्ते होने के आसार। गुरुवार को डीजल की कीमतों में छह पैसे प्रति लीटर की गिरावट आई, पेट्रोल की कीमतों में चौथे दिन भी नहीं हुआ कोई बदलाव। अपोलो म्यूनिख इंश्योरेंस में एच डी एफ सी ने खरीदी इक्यावन फीसदी हिस्सेदारी, एक हजार तीन सौ छत्तीस करोड़ रुपए में हुई डील। अमेरिकी फर्म ब्लैकस्टोन ने मुंबई में खरीदा सबसे महंगा ऑफिस, बांद्रा कुर्ला कॉम्प्लेक्स में पच्चीस सौ करोड़ में डील। एयर इंडिया को बेचने के लिए सरकार ने तैयार किया नया प्लान, बिक्री की शर्तों में दी जा सकती है ढील। काशी में छह सौ तिरासी करोड़ रुपए की लागत से बनेगा मोक्ष कॉरिडोर, लंबी वेटिंग लिस्ट से मिलेगा छुटकारा। अमेरिकी सामानों पर टैरिफ बढ़ाने से बौखलाए ट्रंप, भारत को एच वन बी वीजा कम करने की धमकी दी। रेनो मोटर्स ने seven seater M P V car Triber से उठाया पर्दा, छह लाख रुपए के आसपास हो सकती है इसकी कीमत। किया मोटर्स ने भारत में पेश की पहली एस यू वी सेल्टॉस, अक्टूबर नवंबर में हो सकती है लॉन्च। सितंबर में संयुक्त राष्ट्र की महासभा में हिस्सा लेंगे पाकिस्तान के पी एम इमरान खान, विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी भी जाएंगे साथ।
तुर्की के राष्ट्रपति का सनसनीखेज दावा, कहा मिस्र के पूर्व राष्ट्रपति मोहम्मद मुर्सी की हत्या की गई। दीवार तोड़कर घर से बाहर निकाला गया पाकिस्तान का सबसे वजनी शख्स, तीन सौ तीस किलो है पचपन साल के नूरुल हसन का वजन। ब्रिटेन में बढ़ते प्रदूषण के खिलाफ जोरदार विरोध प्रदर्शन, सरकार के खिलाफ जबरदस्त नाराजगी।
लेटेस्ट खबरों के लिए यूं ही देखते रहिए आज तक और इस वीडियो के पसंद आने पर लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना ना भूलें।